नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूटूब चैनल बाईलोजी एक्स्ट्रा में दोस्तों फिर मैं हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ और आज का टॉपिक काफी इंट्रेस्टिंग है उम्मीद करता हूँ आप बगएर स्किप किये अगर इस वीडियो को देखेंगे तो बहुत सी नई जानकारियां आपको प्राप्त होगी क्या आप जानते हैं कि भारत की राश्टी सबजी क्या है क्या आप जानते हैं कि भारत का राश्टी सूचमजीव क्या है यही सारी चीजे इस वीडियो के माध्यम से हमें पता चलेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूँगा कि यदि आप मेरे इस यूटूब चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले यदि वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक यह हम सेयर करना ना भूले तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन से मिलिए यह है भारत का राश्टी पक्षी मोर जिसका वैज्ञानिक नाम पाओ क्रिष्टेटस है जिसका वैज्ञानिक नाम पाओ क्रिष्टेटस है ये है हमारा राश्टी पुष्प कमल जिसका वग्यानिक नाम है निलंबा निूशी फेरा इन से मिलिए ये है भारत का राश्टी पशू नेशनल एनिमल रॉयल बेंगल टाइगर जिसका वग्यानिक नाम है पैंथरा टाइगरीस दोस्तो ये है रसीला आम भारत का राश्टी फल जिसका वग्यानिक नाम है मैंजी फेरा इंडी का वैसे तो इसे आप जानते होंगे ये है हाती भारती हाती जो अपने हाती दात के लिए जाना जाता है यहाँ है भारत का धरोहर राश्टी धरोहर प्राणी यहां है भारत का राष्टी धरोहर प्राणी या National Heritage Animal जिसका वैज्ञानिक नाम है Eliphas Maximus भारती परंपरा में सबसे पवित्र मानने जाने वाला व्रक्षों में से एक व्रक्ष है यहां अपने विसाल का आकार के लिए जाना जाता है बरगद यहां है भारत का राष्टी व्रक्ष जिसका वैज्ञानिक नाम है Ficus Bangalenses दोस्तो यह है गंगा में पाई जाने वाली डॉल्फिन जिसे National Aquatic Animal होने का गौरोप्राप्थ है राष्टी जली पश्यू होने का गौरोप्राप्थ है इसकी संख्या लगातार कम होने के कारण कि इसके सरक्षण को द्रश्टिकत रखते हुए इसे National Aquatic Animal का दरजा दिया गया है इसका वैज्ञानिक नाम है प्लेयर टैनिस्टा गेंगेटिका इसका वैज्ञानिक नाम है और इसके सरक्षण पर लगातार प्रयास किया जाना चाहिए दोस्तो आप इनसे तो आखी पी होंगे ये है किंग कोब्रा किंग कोब्रा को National Reptile होने का दरजा प्राप्त है यहां राश्टि सरिस्रप होने का गवरव पाया हुआ एनिमल है जिसका वैज्ञानिक नाम नाजा नाजा है इसके फन के पीछे की और इस पेसल सरचना पाई जाती है जो इसकी विशिस्ट पहचान को दरसाती है दोस्तो इनसे मिलिए ये है कासी फल अर्थात कद्दू कद्दू को National Vegetable होने का गवरव प्राप्त है और इसका बाटनिकल नेम है कुकर बिटा पीपो इसका बाटनिकल नेम है कुकर बिटा पीप दोस्तो चितर देखकर आप गच्चा खागए होंगे कि यह क्या है यह है नेशनल माइक्रोप्स रास्टी सूच्मजीव लेक्टो बैसिलास डेल ब्रूकी सब इस्पीसीज जिसे रास्टी सूच्मजीव लेक्रोप्स होने का गवरो प्राप्त है यहां गवरो इसके यूज़ के कारण है इसका मुख्य रूप से यूज़ जो है वाइन बनाने में किया जाता है उम्मीद करता हूँ दोस्तो आपको यहाँ वीडियो पसंद आएगा नौलेज़ेवल है और बहुत इंट्रेस्टिंग भी है यदि आपको यहाँ वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ एक तक के लिए नमस्कार